अगर कोई आपकी उम्मीद पर जीता है तो आप भी उसके यकीन पर खरा उतरिए, क्योंकि इंसान उसी से उम्मीद रखता है जिसको वो सबसे करीब मानता है। सबको उसी तराजू में तोलिए जिसमें खुद को तोलते हो, फिर देखना लोग उतने भी बुरे नहीं हैं जितना आप समझते हो। नमस्कार दोस्तों, राधे राधे। स्वागत है आपका अपने YouTube channel Aadhunik Manee Mantra में। दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं मिथुन राशि वालों की। मिथुन राशि वालों का 25 जनवरी दिन गुरुवार कैसा रहने वाला है, उन्हें आने वाले समय में किन किन चीज़ों से सावधान रहना होगा और मिथुन राशि वालों को आने वाले समय में कौन कौन सी खुशखबरी मिलने वाली है। दोस्तों, आज के वीडियो में ये भी बताएंगे कि मिथुन राशि वालों का पारिवारिक जीवन कैसा रहेगा, बिजनेस व्यापार कैसा चलेगा, प्रेम संबंध कैसे रहेंगे, स्वास्थ्य आदि कैसा रहेगा। आपकी भी मिथुन राशि है, जानना चाहते हैं संपूर्ण राशिफल तो इस वीडियो को पूरा अवश्य देखें। दोस्तों, आज गुरुवार है, आज भगवान नारायण का वार है, इसलिए कमेंट बॉक्स में ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः अवश्य लिखें। वीडियो को लाइक करें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑल को ऑन जरूर करें। चलिए दोस्तों, आज के पंचांग को जान लेते हैं। आज का पंचांग है 25 जनवरी 2024, दिन गुरुवार। आज की तिथि है पूर्णिमा। आज का नक्षत्र है पुनर्वसु नक्षत्र। सूर्योदय सात तेरह ए एम, सूर्यास्त पाँच चौवन पी एम। सूर्य राशि सूर्य मकर राशि में है। अभिजीत मुहूर्त बारह बारह पी एम से बारह पचपन पी एम।
आज का चाणक्य विचार। आचार्य चाणक्य ने नीति शास्त्र में स्त्री पुरुष के लिए विवाह के बाद कड़े नियम बताए हैं। इन नियमों का पालन नहीं करने पर जिंदगी बर्बाद हो सकती है। यही नहीं, इस एक गलती को करने पर हमेशा के लिए सुख चैन खत्म हो सकता है। आचार्य चाणक्य के अनुसार वक्त रहते अगर गलती में सुधार नहीं किया जाए तो फिर जीवन दूभर हो सकता है। शादी के बाद धोखेबाजी। आचार्य चाणक्य का मानना है कि जो स्त्री या पुरुष अपने जीवन साथी के होते हुए पराये पुरुष या पराई स्त्री से संबंध बनाते हैं या नजर डालते हैं, लोगों का अस्तित्व बहुत जल्दी खत्म हो जाता है। इनके चरित्र पर वो दाग लगता है जो ऐसे लोगों का अस्तित्व खत्म कर देता है। ऐसे स्त्री या पुरुष पर ऐसे दाग लगते हैं जो मरते दम तक पीछा नहीं छोड़ते। आचार्य चाणक्य बताते हैं कि विवाह एक पवित्र बंधन है जिसमें किसी भी तरह की धोखेबाजी बर्दाश्त नहीं की जा सकती। जब भी कोई स्त्री या फिर पुरुष इस पवित्र बंधन को तोड़ते हैं तो फिर समाज में उनका मान सम्मान खत्म हो जाता है। आचार्य चाणक्य कहते हैं कि विवाह के बाद त्याग की भावना स्त्री पुरुष में होना जरूरी है। अगर ऐसा ना हो तो शादी टूट सकती है। ये त्याग दोनों तरफ से होना चाहिए। त्याग की भावना न रखने वाले स्त्री और पुरुष धोखेबाज होते हैं और सिर्फ अपने ही बारे में सोचते हैं। आचार्य चाणक्य ने नीति शास्त्र में बताया कि दुष्ट पत्नी, झूठा मित्र, धूर्त सेवक और सांप, इन चार चीजों पर कभी भी दया नहीं करनी चाहिए। अगर आप ऐसे लोगों से कोई संबंध रखेंगे तो फिर आप मुसीबत को बुलावा दे रहे होंगे। खासतौर पर विवाह के बाद ऐसे किसी भी संबंध से हमेशा हानि ही होती है। दोस्तों, यदि चाणक्य नीति अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, जान लेते हैं आज का मिथुन राशिफल।
आज आपको शिक्षा के क्षेत्र में अधिक परिश्रम करना होगा। आपके लिए नौकरी धंधे के क्षेत्र में स्पर्धा युक्त रहेगा, उससे बाहर आने की कोशिश आप करते रहेंगे। आज आप अपने भविष्य और स्वास्थ्य के बारे में अधिक जिज्ञासु रहेंगे और उचित लोगों के साथ परामर्श करेंगे। शरीर में थकान और आलस्य एवं मन में अशांति की अनुभूति होगी। आज पैसों के मामले में किसी से अनबन हो सकती है। किसी कार्य के संपन्न होने से आपके प्रभाव तथा वर्चस्व में भी वृद्धि होगी। आज आप दिल से खुश नजर आएंगे और अपने प्रेम जीवन को और भी खुशनुमा बना पाएंगे। अपने प्रिय के साथ सुख भरे पल साझा करेंगे। आज उन्हें कोई तोहफा भी दे सकते हैं। यदि आप शादीशुदा हैं तो आपके जीवन साथी को आज कोई अच्छा समाचार मिल सकता है, जिससे आपके घर में खुशियां आएंगी। कुछ लोगों को संतान संबंधी अच्छे परिणाम मिलेंगे। वहीं कार्य क्षेत्र में आज आपका मन थोड़ा कम लगेगा, लेकिन बिजनेस कर रहे लोगों को आज अचानक से बड़ा लाभ मिल सकता है। आज आपकी सारी इच्छाओं की पूर्ति हो सकती है। बिजनेस के सिलसिले में आपको विदेश यात्रा करनी पड़ सकती है। साथ ही यात्रा सुखद रहेगी। संतान पक्ष से सुख की अनुभूति हो सकती है, जिससे आपकी खुशियों में भी इजाफा होगा। ऑफिस में आपको जिम्मेदारी वाला काम मिल सकता है, जिसे पूरा करने पर फायदा होगा। शिवलिंग पर बेलपत्र चढ़ाएं, आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी। शादीशुदा लोग आज अपने वैवाहिक जीवन का खुलकर मजा ले सकते हैं। घर में माँ या अन्य बुजुर्ग महिलाओं के स्वास्थ्य के मुद्दे आपको चिंतित रखेंगे। आपके द्वारा किए गए कार्यों से आप संतुष्ट रहेंगे। आज कामकाज की कुछ समस्याएं सुलझ सकती हैं। कोशिशें आपको ही करनी होंगी। आपको ऐसे लोगों से कांटेक्ट करने की कोशिश करनी चाहिए जो आपके लिए महत्वपूर्ण है। आपको नौकरी के लिए जल्द ही कोई अच्छी खबर मिलने की संभावना है। आज शारीरिक रूप से कमजोर दिन है। आपको सर्दी खांसी की शिकायत परेशान कर सकती है। हालांकि कुछ नया सीखने में आपको आज सफलता मिलेगी और अपने ज्ञान को आप बढ़ा पाएंगे। संतान से आपका संवाद सुधरेगा। मुझसे आपको अपने अपनेपन की प्राप्ति होगी। आमदनी में काफी बढ़ोतरी हो सकती है, जिससे आप खुश रहेंगे। प्रेम जीवन के लिए दिन थोड़ा सा कमजोर रहेगा, लेकिन शादीशुदा जातकों के लिए आज का दिन काफी अनुकूल है। अपने विरोधियों से थोड़ा सावधान रहें और किसी से व्यर्थ में वाद विवाद बिल्कुल ना करें। घर के लिए कुछ सामान खरीद सकते हैं। आज व्यापार में आपको अचानक धन लाभ का अवसर प्राप्त होगा। ऑफिस के कुछ सहकर्मी आपके काम में सपोर्ट करेंगे, जिससे आपका काम जल्दी पूरा हो जाएगा। किसी ऐसे व्यक्ति से मुलाकात होगी जो आगे आने वाले दिनों में आपकी काफी मदद करेगा। आपके सोचे हुए काम आसानी से पूर्ण होंगे। नौकरी या बिजनेस में आप जो भी काम हाथ में लेंगे उसमें आपको पूरी सफलता मिलेगी। मंदिर में घी का दीपक जलाएं, जीवन में दूसरों का सहयोग मिलता रहेगा। आज परिवार के साथ ज्यादा समय बिताने की कोशिश रहेगी। आज मनचाहे कामों को पूरा करने के लिए आपको थोड़ा इंतजार करना पड़ सकता है। कुछ लोग आपको आज कॉपी कर सकते हैं। आपका स्वास्थ्य संतोषजनक रहेगा, लेकिन आपको पेट से संबंधित बीमारियों के लिए सावधानी बरतनी चाहिए। प्रियजनों के साथ लंबी दूरी की यात्रा लाभदायक होगी। किसी प्रभावशाली व्यक्ति के सहयोग से भाग्योन्नति के मार्ग प्रशस्त होंगे। आपके घर में भी खुशी का माहौल रहेगा। आज के दिन की शुरुआत कुछ कमजोर रहेगी, लेकिन दोपहर बाद आपको भाग्य का साथ मिलेगा और उससे आप सभी कामों को बना पाएंगे। आज किसी यात्रा पर भी जाने के योग बनेंगे जो परिवार में नई खुशियां लाएगा। आपका दाम्पत्य जीवन बेहतर बनेगा। जीवन साथी से संबंध सुधरेंगे। समाज में मान सम्मान बढ़ेगा। पिताजी से भी संबंध बेहतर बनेंगे, उनसे कोई लाभ भी मिल सकता है। इसके अतिरिक्त काम के सिलसिले में आपको आज थोड़े परिश्रम से अधिक सफलता मिलेगी।
हालांकि जो लोग प्रेम जीवन में हैं उन्हें आज कुछ दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। आपके प्रिय को आपसे असंतोष हो सकता है। आज आपका ध्यान धार्मिक कार्यों में लगा रहेगा। अचानक से आपके घर पर कोई मित्र आ सकता है जिससे घर में खुशियों का माहौल बन जाएगा। बच्चों के साथ आप शॉपिंग करने जाएंगे जहां आपको भारी डिस्काउंट मिलेगा। साथ ही माता-पिता अपने बच्चों की पढ़ाई में उनकी सहायता करेंगे। आप कोई नया काम भी करने की सोचेंगे। शिवलिंग का दर्शन करें, सारे काम बनते हुए नजर आएंगे। आज कामकाज के मोर्चे पर आपको कुछ मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है। घर परिवार में सुख शांति बनी रहेगी। काम से संबंधित यात्रा अमल में आ सकती है जिससे आपके लिए नए रास्ते खुलेंगे। चोट या चोरी आदि से आपकी कोई हानि आज संभव है, जोखिम ना लें। कोर्ट व कचहरी के कार्यों की रुकावट किसी प्रभावशाली व्यक्ति के सहयोग से दूर होगी। प्रेम प्रसंग में अनुकूलता रहेगी। करियर में आपकी उम्मीदें संभावनाएं अच्छी रहेंगी। संबंधों में मधुरता आएगी। आज का दिन आपके जीवन में खुशियां लेकर आएगा और त्योहारी सीजन में आप पारिवारिक जीवन में काफी खुश नजर आएंगे। जहां आपके ऑफिस में आपकी छवि मजबूत होगी और आपके काम की प्रशंसा होगी, वहीं आपका जीवन साथी भी आज आपसे खुश दिखेगा और आपको खुश रखने में कोई कसर बाकी नहीं रखेगा। जो लोग प्रेम जीवन जी रहे हैं उन्हें कुछ समस्याएं अवश्य परेशान कर सकती हैं, इसलिए उन्हें आज का, आज के दिन थोड़ा सा सावधान रहना चाहिए। प्रॉपर्टी के काम में आज आपको अच्छा फायदा होगा और आप धार्मिक कार्यों में भी खर्च करेंगे। आज आपका दिन खुशनुमा रहेगा। आपका आर्थिक पक्ष मजबूत होगा। किसी दोस्त की पार्टी का इन्विटेशन आ सकता है, वहां जाकर आप एंजॉय भी करेंगे। ऑफिस में आपके आप काम को लेकर बॉस आपकी तारीफ कर सकते हैं। इस राशि के स्टूडेंट्स के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा। साथ ही एग्जाम से रिलेटेड कोई शुभ समाचार भी मिल सकता है। गाय के चरण स्पर्श करें, सफलता आपके कदम चूमेगी। यदि आप शादीशुदा हैं तो अब आपके जीवन साथी को आज कोई अच्छा समाचार मिल सकता है जिससे आपके घर में खुशियां आएंगी। दोस्तों आपका शुभ अंक है आठ, शुभ रंग है काला और नीला। उपाय इलायची यानी बुध के कारक का सेवन करने से आपकी हेल्थ अच्छी रहेगी। मित्रों इस वीडियो में दी गई जानकारी यदि आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए, कमेंट्स में सुझाव अवश्य दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। राधे राधे मित्रों।